नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teacher's Solution के यूट्यूब चैनल में। तो UP B.Ed entrance exam 2022 की सीरीज़ में आज हम आपके करेंगे सामान्य हिंदी के क्वेश्चंस, वो क्वेश्चंस जो आपके 2012 UP B.Ed entrance exam में पूछे गए थे। तो ये आपका पार्ट टू रहने वाला है। पार्ट वन मैंने इसका कंप्लीट करा दिया है। पार्ट टू में हम करेंगे छब्बीस से लेकर इसके पचास तक के क्वेश्चंस करेंगे, यानी कि पच्चीस क्वेश्चन हम इसमें करेंगे और पच्चीस क्वेश्चन मैंने पार्ट वन में आपके कंप्लीट करा लिए हैं। तो Previous year question आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि प्रीवियस ईयर आपके UP B.Ed entrance exam में सत्तर परसेंट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। अगर आप सिक्सटी परसेंट पेपर बिल्कुल सही कर देते हैं तो कोई भी ताकत आपको गवर्नमेंट कॉलेज लेने से नहीं रोक सकती। हंड्रेड परसेंट आपको सिक्सटी परसेंट पेपर बिल्कुल सही अटैम्प्ट करने से, यानी कि काट पीट के आपके नंबर सिक्सटी परसेंट अगर बनते हैं तो गवर्नमेंट कॉलेज आपको बड़ी ईजिली आराम से मिल जाता है, वो भी आपके डिस्ट्रिक्ट में ही। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को बाद में लाइक करके जाना। अगर आपको क्वेश्चन का लेवल अच्छा लगता है और आपको वीडियो अच्छी लगती है तो बाद में वीडियो को लाइक करिएगा। ऑल द बेस्ट। चलो आपको सारे क्वेश्चन करने हैं तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं क्लास। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स आपकी स्क्रीन पर है, पढ़िएगा, देखिए क्या लिखा है। एक और एक ग्यारह होना है। एक और एक ग्यारह का मतलब क्या है आपको इसमें बताना है। ऑप्शन ए एक साथ रहने में आनाकानी करना, ऑप्शन बी भाग जाना, ऑप्शन सी दो के बीच विवाद कराना, या ऑप्शन डी एकता में बल होना। तो जल्दी से आंसर करिएगा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स का। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आंसर है इसका एकता में बल होना। एक और एक वैसे क्या होते हैं, अगर जनरली बात की जाए एक और एक दो होते हैं, लेकिन एक और एक इसने क्या कहते हैं ग्यारह होना, तो क्या है एकता में बल है, यानी कि बहुत ज़्यादा शक्ति है। तो एकता में बल यानी कि ऑप्शन डी आपका इसका सेवेंटी सिक्स का राइट आंसर होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन आपकी स्क्रीन पर है। तो चलिए देखिए क्या लिखा है कि खाट का तत्सम रूप है। तो खाट का तत्सम रूप इन चारों में से कौन सा है ये आपको बताना है। तत्सम इसमें इसका बताना है खाट का। तो ए खटवा, बी खाटवा, सी खाटव या डी खटिया। तो जल्दी से आंसर करिएगा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन का। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ए खटवा। खटवा इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए आपका इसका राइट आंसर होगा, जो खटिया का खाट का वो होता है तत्सम रूप। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट आपकी स्क्रीन पर है। रसराज किस रस को कहा गया है? तो आपको बताना है कि रसराज किस रस को कहा गया है। आपके ऑप्शन है ए श्रृंगार रस, बी करुण रस, सी वीर रस या डी हास्य रस। तो जल्दी से आंसर करेगा सेवेंटी एट का। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, काफ़ी बार आपका B.Ed entrance exam में रिपीट हुआ है। तो जल्दी से आंसर करिएगा क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट। रसराज जो बोला जाता है वो बोला जाता है श्रृंगार रस को, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका इसका राइट आंसर होगा। श्रृंगार रस को ही हम रसराज बोलते हैं, यानी कि रस का राजा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन आपकी स्क्रीन पर है। देखिए क्या लिखा है, पनही शब्द का तत्सम रूप है। तो पनही शब्द का आपको तत्सम रूप इसमें बताना है कि क्या होगा। ए तांबुल, बी पर्ण, सी पर्णही या डी उपनाहा। तो जल्दी से आंसर करेगा सेवेंटी नाइन का। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका ये भी।
तो जल्दी से आंसर करिएगा क्वेश्चन नंबर 79 जो इसका राइट आंसर होगा, इसका राइट आंसर होगा आपका उपनाह। उपनाह आपका यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा, जो कि आपका पनही का तत्सम रूप होता है। थोड़ी सी डिटेल की ओर बात करते हैं। पर्ण किसका तत्सम, पर्ण किसका होता है? पत्ते का, ठीक है, पत्ते का होता है पर्ण, ठीक है ना, ये भी आपको पता होना चाहिए। और तांबुल किसका होता है? पान, तांबुल का होता है पान, है ना, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 80 आपकी स्क्रीन पर है। तन को कपड़ा और न डैश को रोटी, तो डैश में आपको क्या क्या आएगा ये आपको बताना है। ए खाने, या बी पेट, या सी भूख, या डी मन। तो क्वेश्चन नंबर 80 काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से इसका आंसर करेगा। जैसे कि क्या है, मतलब कि जैसे कि तन संबंधित है कपड़े से, तो वो रोटी किससे संबंधित होगी? रोटी आपके पेट से संबंधित होगी, है ना। तो रोटी के लिए क्या, पेट के लिए क्या जरूरी है? रोटी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 81 आपकी स्क्रीन पर है। महात्मा बुद्ध करुणा के साक्षात डैश थे। तो महात्मा बुद्ध करुणा के साक्षात डैश क्या थे ये आपको बताना है। ए विग्रह, बी अनुग्रह, सी परिग्रह या डी अपरिग्रह। जल्दी से आंसर करेगा क्वेश्चन नंबर 81 का। अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर करिएगा। आंसर है इसका राइट विग्रह, यानी कि महात्मा बुद्ध करुणा के साक्षात विग्रह थे, ये आपका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि विग्रह। विग्रह का क्या मतलब होता है? विग्रह का मतलब होता है प्रतिमा, विग्रह का मतलब होता है प्रतिमा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 82 आपकी स्क्रीन पर है। अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए क्या लिखा है, मानव मानवमान में कौन सा समास है? मानवमान में कौन सा समास है ये आपको बताना है। ए द्वंद्व समास, बी द्विगु समास, सी कर्मधारय समास या डी बहुव्रीहि समास। तो काफ़ी अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 82 का आंसर करिएगा। माना अपमान, तो क्या बोलेंगे हम इसको? हम इसको बोलेंगे मान और अपमान, ठीक है, मान और अपमान। जहाँ पे विलोम शब्द के जैसे और लग जाए तो वहाँ पे आपका हमेशा द्वंद्व समास होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका इसका राइट आंसर होगा। द्वंद्व समास, मा, मान और अपमान, लड़का और लड़की, माँ और बाप, राजा और रानी, यहाँ पे सब में द्वंद्व समास होता है, जो भी ऐसे होते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 83 आपकी स्क्रीन पर है। देखिए क्या लिखा है, चक्रपाणि में कौन सा समास है? चक्रपाणि में कौन सा समास है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर करेगा। ए कर्मधारय समास, बी बहुव्रीहि समास, या सी द्वंद्व समास, या डी अव्ययीभाव समास। आंसर करेगा क्वेश्चन नंबर 83। तो 83 का जो आपका राइट आंसर होगा वो आपका होगा बहुव्रीहि समास। बहुव्रीहि समास का क्या मतलब, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। अब कैसे पता चलेगा बहुव्रीहि समास? बहुव्रीहि समास मैंने पहले भी बताया था आपको। बहुव्रीहि समास वो होते हैं जो किसी तीसरे वर्ड के बारे में बताता है, यानी कि एक ऐसा शब्द जो किसी तीसरे के बारे में जिक्र करे, यानी कि चक्रपाणि का मतलब इसने क्या कहा है यहाँ पर, विष्णु। चक्रपाणि को इसने विष्णु भगवान को बताया है, तो एक तीसरी चीज़ को बताया है, तो इसका बहुव्रीहि होगा। अगर इसका ये विशेषता बताता तो ये आपका इसका कर्मधारय होता है, ठीक है। अगर विशेषता बताए तो कर्मधारय, और अगर किस वो वर्ड किसी तीसरे वर्ड की बात, किसी तीसरी वस्तु की बात करें तो वहाँ पर बहुव्रीहि आता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 84।
मीरा जोर से हंसी, यह वाक्य किस क्रिया का समुचित उदाहरण है? मीरा जोर से हंसी, यह वाक्य किस समुचित क्रिया का उदाहरण है, ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है ए अकर्मक क्रिया, बी प्रेरणार्थक, या सी द्विकर्मक, या डी सकर्मक क्रिया। जल्दी से आंसर करेगा question number 84, very very important question है। आपका राइट आंसर होगा इसमें अकर्मक क्रिया। ये जो उदाहरण है अकर्मक क्रिया है, मतलब देखो क्या है कि जोर से हंसी, तो क्या हुआ इसमें कि जिस जहाँ पर जिस मतलब जहाँ पर जहाँ पर मतलब जो कर्ता कर, कर्ता कोई भी काम करता है उसका दूसरे पर कोई प्रभाव ना पड़े, यानी कि वो हंसी है ये सिर्फ उसी पर ही प्रभाव पड़ा है, तो वहाँ पर क्या अकर्मक क्रिया हो गई, है ना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं next question. Next question question number 85 आपकी स्क्रीन पर है। निम्न में से कौन विराम चिन्ह का प्रकार नहीं है? यानी कि इन चार में से आपको बताना है कि कौन सा विराम चिन्ह का प्रकार नहीं है। ए निर्देशक, बी लाघव, या सी उपदेश, या डी विवरण। जल्दी से आंसर करेगा क्वेश्चन नंबर 85। विराम चिन्ह का प्रकार नहीं है इनमें से एक, आपको बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 85 का जो राइट आंसर होगा वो होगा उपदेशक। उपदेशक यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका आपका राइट आंसर होगा। अब देखिए कैसे पता चलेगा विराम चिन्ह, विराम चिन्ह के प्रकार ये यानी कि निदेशक है, तो निदेशक में कैसा आपका चिन्ह लगेगा, निदेशक में आपका ये वाला चिन्ह लगता है, ठीक है। अब लाघव में कैसा चिन्ह लगता है, लाघव में आपका ये वाला चिन्ह बनता है, ठीक है, ऐसा लाघव में आपका ये वाला चिन्ह बनेगा और विवरण में आपका ये वाला चिन्ह बनेगा, ठीक है। तो ये एक अलग है उपदेशक, ये विराम चिन्ह का प्रकार नहीं है, तो राइट आंसर आपका सी होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 86। मानव मात्र को गीता और महात्म्य से परिचित होना अनिवार्य है। रेखांकित शब्द को शुद्ध करें, यानी कि जो रेखांकित शब्द है ये आपका ये मिस स्पेल्ड है, तो आपको बिल्कुल राइट स्पेलिंग इसकी बतानी है कि महात्म्य कैसे लिखा जाता है। 86 का जल्दी करिएगा राइट आंसर कि महात्म्य को अगर आप शुद्ध रूप में लिखेंगे तो वो उसकी राइट स्पेलिंग क्या होगी। तो महात्म्य को जब भी हम लिखेंगे ढंग से तो उसका देखो हम हमेशा ऐसे लिखेंगे महा आदत्य अधम्य और ये महात्म्य की राइट स्पेलिंग ये होगी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका इसका राइट आंसर होगा। महात्म्य की राइट स्पेलिंग ये होती है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 87। खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई? खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई ये आपको बताना है। ए मागधी, बी शौरसेनी, या सी ब्राचड़, या डी अर्धमागधी। जल्दी से आंसर करेगा question number 87, very very important question है कि खड़ी बोली किस अपभ्रंश से विकसित हुई थी। तो जिसका राइट आंसर होगा बी शौरसेनी से खड़ी बोली आपकी आई है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। इसमें मैं काफ़ी डिटेल में आपकी बात करूंगा इस क्वेश्चन की। देखिए शौरसेनी में कौन कौन सी अब बोलियां होती हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। शौरसेनी में आपकी कोरवी होती है, शौरसेनी में आपकी कोरवी आती है, हरियाणवी आती है, हरियाणवी के बाद आपकी दक्षिणी आती है, दक्षिणी, दक्षिणी के बाद आपकी ब्रज भाषा भी आपकी इसमें शौर श्रेणी में आती है, ठीक है, ब्रज भाषा भी आपकी शौर श्रेणी में आती है। और बुंदेली भी, बुंदेली भी आपकी इसमें शौर श्रेणी में ही आएगी। और कन्नौजी भी आपकी, आपकी इसमें शौर श्रेणी में ही आएगी, राइट। ये सारी आपको पता होनी चाहिए। मारवाड़ी भी आपकी शौर श्रेणी में ही आएगी। मारवाड़ी के बाद आपकी ये जयपुरी भी आपकी शौर श्रेणी में आती है, ठीक है, ये सारी आपको पता होनी चाहिए। जयपुरी के बाद आपकी मेवाली, मे, मे, मेवाती भी आपकी शौर श्रेणी में आती है, ठीक है। और मालवी भी आपकी शौर श्रेणी में आती है। काफ़ी सारी हैं तो आपको ये सारी पता होनी चाहिए। गढ़वाली भी आपकी शौर श्रेणी में आती है, ठीक है। और आपकी लास्ट है जो कुमायूं, कुमायूं, कुमायूनी, कुमायूनी भी आपकी शौर श्रेणी में आती हैं। ये सारी क्या हैं, शौर श्रेणी की हैं। अब चलिए बात करते हैं मगधी में कौन सी आएगी, है ना। मागधी में आपकी कौन कौन सी आती है? मागधी में आती है आपकी भोजपुरी, मागधी में आती है भोजपुरी, मगधी, मगही, मगही आती है और आती है मैथिली, ठीक है। ये तीन आपकी किस में आती हैं? ओनली मगधी में आती हैं, ठीक है। और अब बात करते हैं इसकी अर्ध, अर्धमागधी की। अर्धमागधी की अगर मैं बात करूं, अर्धमागधी में आपकी कौन सी आएगी? अवधी आएगी, अर्धमागधी में आपकी अवधी आएगी और बघेली आएगी, बघेली और छत्तीसगढ़ी, छत्तीसगढ़ी आपकी आएगी तीन अर्धमागधी में, है ना। ब्राचड़ की बात करते हैं, ब्राचड़ में आपकी कौन सी आएगी? सिंधी, ओनली वन, ठीक है। ब्राचड़ में आपकी सिंधी आएगी। तो ये सारी आपको नोट डाउन कर लेनी है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 88 आपकी स्क्रीन पर है। जिन शब्दों की उत्पत्ति का पता नहीं चलता उन्हें क्या कहा जाता है? ठीक है, ये आपको बताना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जिन शब्दों की उत्पत्ति का पता नहीं चलता उनको क्या कहा जाता है? ए विदेशज, बी देशज, या सी तत्सम, या डी तद्भव। तो जल्दी से आंसर करेगा क्वेश्चन नंबर 88। तो क्वेश्चन नंबर 88 है वो है देशज, यानी कि जिन शब्दों का पता उत्पत्ति का पता नहीं चलता वो आपके देशज होते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका इसका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 89। शैतान की आंत इस मुहावरे का उपयुक्त अर्थ क्या है? यानी कि शैतान की आंत इस मुहावरे का उपयुक्त अर्थ क्या है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 89। ए अत्यंत धूर्त व्यक्ति, बी बहुत लंबी वस्तु, सी अत्यंत नगण्य वस्तु, या डी अत्यंत लाभदायक वस्तु। जल्दी से करिएगा आंसर, काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी इजी क्वेश्चन है। शैतान की आंत, देखो कि आप कैसे पहचानेंगे इस क्वेश्चन को। शैतान की आंत बोला है तो शैतान क्या होता है? काफ़ी बड़ा होता है, यानी कि बहुत बड़ी आंत है उसकी, यानी कि सीधी सी बात है बहुत लंबी वस्तु है। राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी इसका होगा। तो बहुत लंबी वस्तु शैतान की आंत। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 90 आपकी स्क्रीन पर है। प्रत्यक्ष के द्वारा अप्रत्यक्ष का चमत्कारपूर्ण वर्णन किस अलंकार का लक्षण है? जल्दी से आंसर करेगा कि प्रत्यक्ष के द्वारा अप्रत्यक्ष का चमत्कारपूर्ण वर्णन किस अलंकार का लक्षण है? ए अनुमान का, बी एकावली का, या सी परिकर का, या डी कर्णमाला का। जल्दी से आंसर करेगा, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 90।
तो क्वेश्चन नंबर 90 का जो राइट आंसर है आपका अनुमान, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका इसका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 91। द्विवेदी युगीन रचना जय भारत के रचनाकार कौन थे? जय भारत के रचनाकार आपको इसमें बताने हैं कि कौन थे। ए मैथिली शरण गुप्त, बी महावीर प्रसाद द्विवेदी, या सी बाल मुकुंद गुप्त, या डी श्रीधर पाठक। जल्दी से आंसर करेगा क्वेश्चन नंबर 91। तो जय भारत के जो रचनाकार थे वह थे आपके मैथिली शरण गुप्त, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका इसका राइट आंसर होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 92 आपकी स्क्रीन पर है। कबीर ने समाज सुधार के अंतर्गत किसका उपदेश नहीं दिया? यानी कि ये चार हैं, इनमें से तीन उपदेश दिए हैं, लेकिन एक है जो कबीर ने नहीं दिया, तो वही आपको बताना है कि कबीर ने कौन सा समाज सुधार के पक्ष में कौन सा उपदेश नहीं दिया। ए मूर्ति पूजा का विरोध, बी जाति प्रथा का खंडन, या सी स्त्री पुरुष की समानता, या डी हिंदू मुस्लिम पाखंड का खंडन। तो जल्दी से आंसर करें क्वेश्चन नंबर 92। क्वेश्चन नंबर जो 92 का आंसर होगा वो होगा स्त्री पुरुष की समानता का जो उपदेश है वो कबीर दास ने नहीं दिया, बाकी ये तीन जो हैं आपके कबीर दास ने दिए हैं, तो ऑप्शन नंबर सी आपका इसका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 93 आपकी स्क्रीन पर है। जायसी द्वारा रचित पद्मावत निम्न में से क्या है? तो पद्मावत आपको बताना है क्या है। ए वक्रोक्ति है, बी अन्योक्ति है, सी समासोक्ति है, या डी रूपक काव्य है। तो 93 का आंसर करेगा कि पद्मावत क्या है और पद्मावत किसने लिखी, जायसी द्वारा रचित है। तो जल्दी से आंसर करेगा क्वेश्चन नंबर 93। क्वेश्चन नंबर 93 का जो राइट आंसर है वह है समासोक्ति, यानी कि पद्मावत क्या है आपकी समासोक्ति है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका इसका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 94 आपकी स्क्रीन पर है। सूरदास के गुरु कौन थे? जल्दी से आंसर करेगा, सूरदास के गुरु कौन थे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और इजी क्वेश्चन है। सूरदास के गुरु कौन थे? A Rama Ramanand, B Ramdas, C Vallabhacharya, या डी विठ्ठलनाथ। जल्दी से आंसर करेगा क्वेश्चन नंबर 94। क्वेश्चन नंबर 94 का जो राइट आंसर है सूरदास के जो गुरु थे वो थे आपके वल्लभाचार्य, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका इसका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 95। छंद पढ़ते समय आने वाले विराम को क्या कहते हैं? यानी कि जब आप छंद पढ़ते हैं तो उसमें थोड़े थोड़े विराम लगते हैं, तो उसको क्या बोला जाता है ये आपको बताना है। ए गति, बी यति, सी तुक, या डी यण गण। सॉरी 95 क्वेश्चन नंबर 95 का आंसर करिएगा, क्या होगा कि छंद पढ़ते समय आने वाले विराम को क्या कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 95 का जो राइट आंसर होगा वो होगा यति, यानी कि option number B. Option number B आपका यानी कि यति इसका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 96। जहां वाक्य की गति अंतिम रूप ले ले, विचार के तार टूट जाएं, वहां किस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? तो जल्दी से आंसर करेगा, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। ए योजक, बी अल्पविराम, सी उद्धरण चिन्ह, या डी पूर्ण विराम। 96 का आंसर करिएगा क्या होगा, यानी कि जहाँ पर आपका सेंटेंस खत्म हो जाए वहाँ पर आप क्या लगाते हैं, सीधी सी बात है वहाँ पर आप पूर्ण विराम लगाते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका इसका राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 96 का। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 97 आपकी स्क्रीन पर है।
एमर्श क्या है? एमर्श आपको बताना है, एमर्श क्या है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। एमर्श, ए एक काव्य दोष है, बी एक संचारी भाव है, सी एक काव्य गुण है या डी एक अलंकार है। क्वेश्चन नंबर 97 का आंसर करेगा जल्दी, एमर्श क्या है। क्वेश्चन नंबर 97 का जो राइट आंसर होगा वो होगा एक संचारी भाव है अमर्श आपका। अमर्श आपका एक संचारी भाव है। अब ये भी पता होना चाहिए कि संचारी भाव कितने प्रकार कितने प्रकार के होते हैं, 33 प्रकार के आपके संचारी भाव होते हैं, 33। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 98 आपकी स्क्रीन पर है। कबीरदास की भाषा कौन सी थी? आप ये बताना है आपको कबीरदास जो की भाषा कौन सी थी, वो किस भाषा में लिखते थे। ए ब्रज, बी खड़ी बोली, सी कन्नौजी या डी सुदुक्कड़ी। 98, क्वेश्चन नंबर 98 का आंसर करिएगा जल्दी से। तो कबीरदास जी की जो भाषा थी वो आपकी सुदुक्कड़ी थी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका इसका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 99 आपकी स्क्रीन पर है। ठीक समय पर आ जाना में कौन सा कारक है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कारक और ये आपके छंद और ये आपके वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, समास काफ़ी इंपॉर्टेंट है, संधि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ठीक समय पर आ जाना में कौन सा कारक है, जल्दी से आंसर करेगा। ए कर्म कारक, बी करण कारक, सी संप्रदान कारक या डी अधिकरण कारक। 99 का आंसर करिएगा जल्दी। ठीक समय पर आ जाना यानी कि अधिकरण कारक, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका इसका राइट आंसर होगा। अधिकरण में पे पर क्या होता है? अधिकरण में पे और पर, तो पर है ठीक समय पर है ना, तो अधिकरण राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 100 जो कि आज का आपका लास्ट क्वेश्चन है। निम्नलिखित में मिश्र वाक्य क्या है? तो आपके ये चार ऑप्शन है, इनमें से आपको बताना है कि आपका किसमें मिश्र मिश्र वाक्य कौन सा है। ऑप्शन नंबर ए, मेरे आते ही वर्षा होने लगी। ऑप्शन नंबर बी, उसके जाने के बाद वर्षा होने लगी। ऑप्शन सी, वह घर से निकला और वर्षा होने लगी। ऑप्शन नंबर डी, जो ही वह घर से निकला वर्षा होने लगी। तो जल्दी से आंसर करेगा क्वेश्चन नंबर हंड्रेड जो कि आपका आज का लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड का जो राइट आंसर होगा, जो ही वह घर से निकला वर्षा होने लगी, ये उसका राइट आंसर है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर होगा। मिश्र वाक्य कौन कौन से होते हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। यहाँ जहाँ पर जहाँ पर जब और तब आता है या फिर आता है जहाँ और वहाँ, जहाँ और वहाँ या अगर, अगर ये लगा हो वर्ड तो वो सारे आपके मिश्र वाक्य होंगे, यानी कि मिश्र सेंटेंस होंगे, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ये मैंने आपके कंप्लीट करा दिए हैं आज 2012 प्रीवियस ईयर के मैंने आपके आपके हिंदी का सारा कंप्लीट करा दिया है। पार्ट टू भी, पार्ट टू भी मैंने आपका कंप्लीट करा दिया है। 2012 का मैंने आपका आज पार्ट टू भी आपका हिंदी का कंप्लीट करा दिया है, यानी कि हिंदी का पूरा सेक्शन मैंने कंप्लीट करा दिया और मैंने इसका Reasoning भी कंप्लीट करा दिया और मैंने इसका आपका जेके भी कंप्लीट करा दिया। 2011 भी मैंने आपका कंप्लीट करा दिया है। तो इस सीरीज़ में हम 2011 से लेके 2021 तक के प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन इसमें B.Ed के कर लेंगे जब तक आपका एग्जाम आएगा उससे पहले पहले। तो अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपके पास वीडियो की नोटिफिकेशन बिल्कुल ईजिली मिल जाए और आप इस वीडियो का लाभ उठा सकें। और आपको क्वेश्चन अच्छे लगे हों और वीडियो अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं।
तो बने रहिएगा हमारे चैनल से Teacher's Solution से, क्योंकि Teacher's Solution आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा, ना कि B.Ed entrance exam में, बल्कि जब आप B.Ed में आ भी जाओगे, आ जाओगे, एडमिशन ले लोगे फर्स्ट ईयर में, आपकी काफ़ी हेल्प करेगा Teacher's Solution, क्योंकि फर्स्ट ईयर के असाइनमेंट आपको हमारे चैनल पे मिलेंगे, क्योंकि जो कि अभी भी मौजूद हैं। और सेकंड ईयर के B.Ed सेकंड ईयर के असाइनमेंट फाइल भी आपको हमारे चैनल पे मिलेगी। और UPTET CTET में भी काफ़ी हम हेल्प करेंगे आपकी क्वालिफाई करने में, जिससे कि आप एग्जाम को फर्स्ट अटैम्प्ट में ही पास कर पाए। तो Teacher's Solution आपका शुरू से लेके लास्ट तक आपका साथ देगा, आपका साथ बिल्कुल भी नहीं छोड़ेगा। तो बने रहिएगा चैनल से, न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में 2013 के प्रीवियस ईयर के साथ। तब तक के लिए ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहिएगा, खुश रहिएगा और अपने मम्मी पापा का ध्यान रखना है। नमस्ते, thank you, bye bye, tata.